आधुनिक समय में मुद्रा के स्वरूप। आज हम लेन देन के लिए रुपयों और पैसों का उपयोग करते हैं। इसके पीछे सर्व स्वीकार्यता की बात है। इसका चलन है क्योंकि सभी इसे स्वीकार करते हैं। विश्वास बनाए रखने के लिए सरकार इसे कानूनी रूप से अधिकृत मान्यता देती है। यह वैधानिक होती है, इसलिए लेन देन में कोई भी इसे अस्वीकार नहीं कर सकता। वर्तमान युग में हम वित्तीय लेन देन के लिए नगद के साथ नगद रहित व्यवहार भी करते हैं। हम कुछ वस्तुओं और सेवाओं को खरीदने के लिए नगद रुपयों के अलावा चेक, डेबिट कार्ड इत्यादि के द्वारा भी भुगतान कर देते हैं। बैंक हमें हमारे खातों में जमा रुपयों के आधार पर चेकबुक, डेबिट कार्ड देते हैं। हम किन्हीं वस्तुओं, सेवाओं को खरीदने पर दुकानदार या विक्रेता को चेक देते हैं। वह दुकानदार उस चेक को अपने खाते में जमा करा देता है। बैंक द्वारा चेक प्रमाणित कर खाते में से उतनी रकम दुकानदार के खाते में हस्तांतरित कर दिया जाता है। इस प्रकार बैंक के खाते द्वारा लेन देन आसान और सुगम हो जाता है। वर्तमान युग में बैंक खाते मुद्रा का बड़ा और महत्वपूर्ण स्वरूप है। बैंकों में ग्राहकों के पैसे मुख्यतः बचत खातों, चालू खातों और स्थायी जमा फिक्स्ड डिपॉजिट के रूप में होते हैं। बचत खातों में हम अपनी आय का कुछ हिस्सा जमा करते हैं, इसलिए इन खातों को बचत खाता कहते हैं। वहीं चालू खाते में व्यावसायिक ग्राहक अपने रुपयों को रखते हैं, जिनकी ज़रूरत उन्हें अक्सर पड़ती रहती है। इन खातों में प्रतिदिन पैसे जमा किए जाते हैं और निकाले भी जाते हैं, इसलिए इन खातों को चालू खाता कहते हैं। चालू खाते एवं बचत खाते से हम जब चाहें पैसे निकाल सकते हैं या किसी को भुगतान करने के लिए चेक दे सकते हैं। यह हमारा पैसा है जिसे बैंक ने सुविधा एवं सुरक्षा प्रदान करने के लिए रखा है। डेबिट कार्ड आज भुगतान के साधन के रूप में आसानी से स्वीकार किए जाते हैं। बैंक हमारे खातों में जमा रुपयों के एवज में हमें एक कार्ड जारी करते हैं। इन कार्डों में हमारी खाते की जानकारी से लेकर हमारी व्यक्तिगत जानकारी होती है। जैसे ही हम किसी चीज़ की खरीद पर दुकानदार को पैसे का भुगतान करने के लिए अपना कार्ड देते हैं, दुकानदार अपनी दुकान में रखी भुगतान मशीन में कार्ड डालता है। मशीन उस ग्राहक के बैंक खाते को प्रमाणित करती है। ग्राहक अपना पिन कोड डालकर उस भुगतान को स्वीकार करता है। इसके बाद उतनी रकम दुकानदार के खाते में ग्राहक के खाते से भेज दी जाती है।
आपने किसी दुकान से पंद्रह हजार रुपये की नगद रहित कैशलेस खरीदी की है और आपको दुकानदार को चेक से भुगतान करना है, उसे आप चेक किस प्रकार जारी करेंगे? नीचे उदाहरण के लिए एक प्रारूप दिया गया है, आप इसे किस तरह भरेंगे करके देखें। इनसे हमने जाना कि मुद्रा के दो स्वरूप होते हैं, एक नगद राशि जो हमारे पास होती है और दूसरी वह मांग जमा राशि जिन्हें हम बैंकों में रखते हैं और वह राशि मांगने पर बैंक हमें देती है। इस प्रकार हम देख सकते हैं कि बैंक व्यवस्था द्वारा निर्मित खाते हमारे लिए कितने ज़रूरी हैं। इन पैसों द्वारा लेन देन होता है और बचत के रूप में भी रखा जाता है। इस बैंकिंग व्यवस्था को सुचारू रखना सरकार का काम है, तभी इसमें विश्वास बना रहता है और हम सहज तरीके से इसका उपयोग करते हैं, अतः सर्व स्वीकार्यता बनी रहती है। मुद्रा, पैसे एवं बैंक खाता के विशिष्ट लक्षणों में हम पाते हैं कि ये सभी वित्तीय लेन देन में स्वीकार्य होती हैं। अतः मुद्रा की साख इसकी सार्वभौमिक स्वीकार्यता से होती है। यह हमारे लेन देन को सरल बना देती है। किसी देश के अंदर वहाँ उपयोग होने वाले पैसों के आधार पर मूल्यों का मापन किया जाता है। किसी भी वस्तु या सेवा की कीमत पता करने के लिए मुद्रा ही अंकित करते हैं। मुद्रा का उपयोग कर कोई भी व्यक्ति तरह-तरह की वस्तुएं भिन्न-भिन्न कीमतों पर खरीद सकते हैं। अर्थात व्यक्ति अपनी सभी आवश्यकता की वस्तुएं जिन पर अलग-अलग कीमतें अंकित हों, उनकी माप रुपयों या मुद्रा में कर उनका भुगतान कर सकता है।